हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें कि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.
Moto E7plus को अपने Smart Tv से आप कनेक्ट कर सकते हैं। सो screen cast ऑप्शन तो ऑलरेडी अवेलेबल है हमारी फ़ोन में, पर वो काम नहीं करती है, कोई काम की नहीं है। सो, मैं आया हूँ इजी टेक्निक के साथ कि कैसे आप अपने फ़ोन को screen cast कर सकते हैं, मूवीज़ वगैरह देख सकते हैं Smart Tv के ऊपर। सो, दो सिंपल स्टेप्स है जो आपको फॉलो करनी है। सो, चले वीडियो की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। पहला स्टेप है आपको अपने सेटिंग्स में जानी है। सेटिंग्स में जाने के बाद वाईफाई पे क्लिक करें। उसके बाद राइट साइड, मैंने सेटिंग्स चेंज किया इसलिए मुझे राइट साइड दिखा रही है, कभी कभी आपको नीचे भी दिखाएगी। राइट साइड में सेटिंग की ऑप्शन है थ्री डॉट, उस पर क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पे एडवांस्ड है, एडवांस पे क्लिक करें। यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रही है, install certificate, WiFi direct, W P S function button और पुश बटन और W P S pin entry. ठीक है, तो आपको सेलेक्ट करनी है वाईफाई डायरेक्ट। ओके, तो यहाँ पे देखिए आपको डिवाइस की नाम सर्च करने लगती है, ज़रा वेट करें जब तक आपका टीवी का नाम यहाँ पे डिस्प्ले ना हो। सो, जैसे कि आप देख सकते हैं पीर पीर डिवाइसेस में L G web O S T V आ रही है, मेरे टीवी की नाम है। सो, इस पर हम टैप करते हैं। टैप करने के बाद इसने एक इनवाइट भेजा है आपके Smart Tv को। सो, मैं इसको मिनिमाइज़ करके आपको मैं कैमरे के द्वारा दिखाता हूँ। ओके, सो ओके ओके ठीक है, फर्स्ट ओके गॉट it. ठीक है, देखिए another device wants to connect to your TV through a WiFi direct, go to settings, network, WiFi direct to create a connection through WiFi direct. ठीक है, अब अपना अपने टीवी के सेटिंग्स में जा रहे हैं। टीवी की सेटिंग्स आप चेक कर लें, आपकी टीवी की सेटिंग्स अलग हो सकती है। Okay, so all settings, all settings के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन, कई सारी ऑप्शन है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करनी है नेटवर्क। नेटवर्क पे सेलेक्ट करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा WiFi connection, WiFi direct. Yes, WiFi direct पे आप क्लिक करें। वाईफाई डायरेक्ट पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको देखिए यहाँ पे सर्च होने लगती है। सो देखिए यहाँ पे आपका मोबाइल का नाम, हाँ देखिए ज़रा वेट करनी पड़ेगी क्योंकि कभी-कभी नेम डिस्प्ले होने में ज़रा टाइम लग जाती है। सो डिवाइस के नेम पे आप क्लिक करें एक बार। जैसे आप क्लिक करेंगे ये सर्च होने लगती है, currently connected via WiFi direct, please accept the request on your Moto E seven plus. ठीक है, सो देखिए कभी-कभी क्या होता है कि कभी-कभी आपको ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा, नहीं तो आपको एक इनविटेशन आएगा। ठीक है, तो एक बार चेक कर सकते हैं। हाँ तो देखिए एक ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो चुकी है। ठीक है, देखिए मैं बता रहा हूँ फिर से, कभी कभी आपको इनविटेशन आती है टीवी की तरफ से तो आपको एक्सेप्ट करना पड़ता है, नहीं तो ऑटोमेटिकली आपको कनेक्ट हो जाती है। मैं कैमरा के द्वारा आपको शो करता हूँ। देखिए अगर ऑटोमेटिकली कनेक्ट होती है तो यहाँ पे आपको टिक मार्क दिखाएगी कनेक्टेड करके, ठीक है, फुल नेटवर्क के साथ। और ये प्रोसेस करने के लिए आपको वाईफाई की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, कोई इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास वाईफाई इसलिए वाईफाई ऑन है। सो ये फर्स्ट स्टेप थी। अब सेकेंड स्टेप में आपको क्या करनी है, प्ले स्टोर में जानी है और यहाँ पे एक एप्लीकेशन को आपको सर्च करनी है, एप्लीकेशन को जिसका नाम है bubble B U B B L E U P N P cast, ठीक है, U P N P for D L N chrome cast and smart T V. इसको आपको इंस्टॉल कर लेनी है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है। अगर इंस्टॉलेशन हो जाए तो ओपन कर लें ऐप को। ओके, सो जब आप पहली बार ओपन करते हैं तो आपको बहुत सारी पॉपअप विंडो मिलती है। फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पर आप ऑटोमेटिकली पॉपअप करेगी। ओके, सेलेक्ट रेंडरर, ओके ठीक है। यहाँ पे मोर आप देख सकते हैं, मोर पे आप क्लिक करें लेफ्ट कॉर्नर में। देखिए बॉटम में आपको file manager, screen cast, search वगैरह दिखा रही है, सेटिंग वगैरह, तो आप screen cast वाले आइकॉन पे क्लिक करें। सो देखिए जैसे हमने क्लिक करा, यहाँ पे हमारी टीवी की नेम ऑटोमेटिकली डिस्प्ले होने लगी है, L G web O S T V. So देखिए अगर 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 आपको लगता है अगर आपको लगता है कि मेरे टीवी का नाम नहीं आ रही है तो आप क्या करें, अपने टीवी का सेटिंग्स फर्स्ट चेक करें कि टीवी की तरफ से ही फॉल्ट हो। अगर देखिए कई सारे Smart Tv में, यानी कई सारे टीवी में वाईफाई डायरेक्ट नहीं होती है। अगर आपकी टीवी Smart Tv है या एंड्रॉयड टीवी है तभी आपको ये ऑप्शन अवेलेबल होती है, क्या बोलती है, वाईफाई डायरेक्ट की टीवी में, ठीक है। मेरी TV L G web O S है, इसलिए मेरे टीवी में सेटिंग्स ये है। आपकी टीवी कोई भी ब्रांड की हो सकती है, अपना टीवी का सेटिंग्स आप चेक कर लें। सो देखिए यहाँ पे आपको screen cast वाले पे सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपका टीवी का नाम ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अगर नहीं आती है तो इस वाली ऐप को, बबल यू पी एन ऐप को क्लोज़ करके फिर से आप ओपन कर लें एक बार दोबारा से, और दोबारा से आप इस पर टैप करें। जैसे ही आपका टीवी का नाम आता है उस पर एक बार आप क्लिक कर लें। जैसे ही आप क्लिक करते हैं सो यहाँ पे आपको कनेक्ट हो जाती है, ठीक है। फिर से आप दो बार आपको ये प्रोसेस रिपीट करनी है। दोबारा जाए, फिर से इस पर क्लिक करें, ठीक है, कनेक्टेड हो चुकी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, आपको मोर में जानी है, सैम्पल वीडियो प्ले करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि देखिए पूरा फ़ोन आप कैश नहीं कर सकते हैं Smart Tv के ऊपर, ओनली वीडियो म्यूज़िक वगैरह प्ले कर सकते हैं। सो वीडियोस में मैं जा रहा हूँ, अलो देता हूँ इसको, ठीक है, ओके। कोई भी एक वीडियो है मेरे पास, रिकॉर्डेड वीडियो है, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू की कोई भी एक वीडियो है, ठीक है, आर सी टू है, इस इस वीडियो को मैं प्ले कर रहा हूँ। ओके, सो मैं इसको मिनिमाइज़ कर देता हूँ आर सी टू को, और मैं आपको कैमरे के द्वारा मैं आपको शो करने की कोशिश करता हूँ। एक मिनट लाइन पर ऐसे ही रहें।
आपको दिखा रहा हूँ। ओके सो देखिए ये है जो वीडियो प्ले हो रही है आर सी टू वाली। ओके सो ठीक है, ये डब्ल्यू की रेसलिंग वीडियो है, प्ले करके मैं दिखा रहा हूँ, ईजिली प्ले हो रही है। कोई दूसरा वीडियो मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। सो मैं ये रहा वाली प्ले करके दिखाता हूँ। ओके सो वीडियो चेंज हो चुकी है, कैमरा ऑन कर लेता हूँ, लोड हो रही है, ऐसे बन रहा है वीडियो में। ओके सी देखिए रा थर्टी वन, ठीक है। देखिए ये भी हमारी वीडियो चलना शुरू हो चुकी है। सो गाइस देखिए बहुत ही सिंपल स्टेप है, ठीक है। जब भी आपको कनेक्ट करना हो या कुछ भी प्ले करना हो, आप सिंपली आपको bubble U P N P app में जाना है, मोर में जाना है, जो भी आपकी डाउनलोडेड वीडियो है उस वीडियो को वहाँ पर वीडियो पे क्लिक करनी है। क्योंकि देखिए पूरा फ़ोन कैश करना मुश्किल है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं यूट्यूब वीडियोस वगैरह हम कैसे प्ले कर सकें तो उसके लिए भी हमारे दूसरे चैनल पे लिंक है, जिसका चैनल का नेम है सन सनशाइन वन पॉइंट ज़ीरो, उस पर आप चेकआउट कर सकते हैं सनशाइन वन पॉइंट ज़ीरो पे। तो देखिए अगर यूट्यूब वीडियो आप प्ले करना चाहते हैं तो बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली screen cast का ऑप्शन आपको शो करती है। ऑटोमेटिकली यहाँ पर L G web S T V है, जो भी आपको यूट्यूब पे चल रही है वो आप ऑटोमेटिकली प्ले कर सकते हैं। मैं ये भी आपको दिखा देता हूँ वीडियो में, ठीक है। देखिए अगर आपको ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं दिखाती है तो आपको क्या करनी है, सेटिंग्स में जानी है, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगी, एक मिनट, ठीक है, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगी वॉच ऑन टीवी। जैसे ही आप वॉच ऑन टीवी पे क्लिक करेंगे, एंटर टीवी कोड करके दिखाएगी। जैसे आप यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली टीवी का नेम आ रहा है, लिंक करें या एंटर टीवी कोड करें। जैसे आप ये टीवी कोड एंटर करेंगे तो आपको जो screen cast की ऑप्शन है वो एनेबल हो जाएगी। तो आप अपने Moto E7 Plus को यूट्यूब जो भी वीडियो आपको फ़ोन में आप देख रहे हो वो टीवी पे कैश कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, नहीं, कॉपीराइट की वजह से मैं प्ले करके नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। आपको यूट्यूब वीडियो प्ले करना है तो आपको यह प्रोसेस फॉलो करनी है, screen cast ऑप्शन अवेलेबल करनी है। दोबारा से मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे जाए, सेटिंग्स में जाए और यहाँ पे जाने के बाद देखिए वॉच ऑन टीवी है। वॉच ऑन टीवी पे आप जैसे क्लिक करते हैं एंटर टीवी कोड दिखाएगा। अगर टीवी कोड आपको पता नहीं चल रहा है तो आप अपने टीवी की सेटिंग्स में चेक कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे देखिए आपको टीवी का नेम ऑटोमेटिकली आएगा, लिंक कर दें, लिंक लिंक जैसे क्लिक कीजिएगा आपको ये ऑप्शन एनेबल हो जाएगा screen cast वाली यूट्यूब में, ठीक है। सो दोस्तों यही यही सिंपल ट्रिक है यूट्यूब वीडियो को कैसे आप प्ले कर सकते हैं अपने Smart Tv पे, और रिकॉर्डेड वीडियो, डाउनलोडेड वीडियो को आप कैसे प्ले कर सकते हैं अपने Smart Tv पे Moto E7 Plus को इस्तेमाल करते हुए। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई, नॉलेजेबल थी। अगर कोई डाउट आती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, कोई दिक्कत आती है कनेक्शन करने में, कनेक्ट करने में, तो मैं आपकी कमेंट्स को ज़रूर रिप्लाई करूँगा। सो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन क्लिक करें। सो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।